बच्चों, ये वीडियो मैं पार्ट वाइज बना रहा हूं। यदि आपको इस चैप्टर के सारे वीडियोस part 1 से लास्ट पार्ट तक देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट देख सकते हैं। प्लेलिस्ट देखने के लिए वीडियो के नीचे यहाँ क्लिक करें, आपको होम वीडियो प्लेलिस्ट दिखेगा। अब आप यहाँ क्लिक करें प्लेलिस्ट बटन पर तो आपको ये प्लेलिस्ट दिखेगा। यदि आपको और भी प्लेलिस्ट देखने हैं तो आप यहाँ क्लिक करें, उसके बाद आप यहाँ क्लिक करें तो आपको ये सारे प्लेलिस्ट दिख जाएंगे। यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट हैं। अब आपको जो चैप्टर पढ़ना है वहां क्लिक करें तो आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पूरा वीडियो मौजूद है और आप इसे पढ़ सकते हैं।
यह वीडियो विज्ञान class 10 अध्याय 11 मानवनेत्र तथा रंग बिरंगे संसार का part 1 है। इसके पहले चैप्टर में हम लोगों ने प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन को पढ़ा है, तो वह चैप्टर आपको बहुत अच्छे से समझने चाहिए। प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, उससे उसके जो विभिन्न पॉइंट्स है वह आपको समझना चाहिए। प्रकाश का अपवर्तन क्या है, उसके विभिन्न पॉइंट्स को आपको समझना चाहिए। वहाँ पर लेंस के बारे में बहुत अच्छे से आपको समझ होना चाहिए। साथ ही लेंस से किस प्रकार प्रतिबिंब बनता है यह भी आपको बहुत अच्छे से समझ में होना चाहिए, तभी आप इन सारे चीज़ों को समझ पाएंगे। यदि आपको लेंस के बारे में जानकारी नहीं है और बहुत सारे उसके जो परिप्रेक्ष्य हैं उसके बारे में आपको जानकारी नहीं है तो आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझ नहीं पाएंगे। इस अध्याय में हम लोगों को कुछ प्रकाशीय परिघटनाओं को पढ़ना है, जैसे कि इंद्रधनुष का बनना, इंद्रधनुष किस प्रकार से बनता है, ठीक इसी प्रकार से श्वेत सात रंगों में विभक्त होना, या फिर हम लोग को यह जानना है कि जो आकाश का रंग होता है वह नीला क्यों होता है। इन सारे प्रकाशीय परिघटनाओं को इस चैप्टर में हम लोगों को पढ़ना है और ये चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण होता है क्योंकि इस चैप्टर से बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जब चैप्टर की हम लोग शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले हम लोगों को मानवनेत्र के बारे में पढ़ना होता है। तो सबसे पहले तो मानवनेत्र का संरचना आपको जानना है और उसके बाद उसके बाद बहुत सारे ये जो पार्ट्स होते हैं इसके कार्य को भी आपको जानना है, जिससे भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप देख सकते हैं यह है मानवनेत्र और आप जानते हैं कि मानवनेत्र के द्वारा ही हम लोग इस रंग बिरंगे संसार को देख पाते हैं। तो आप जानते हैं कि जो मानव नेत्र होता है इसमें लेंस लगा रहता है जिससे कि प्रतिबिंब हमारे प्रकाश सुग्राही रेटिना पर बनता है और उस प्रतिबिंब को फिर विद्युत सिग्नल में परिवर्तित कर देता है यह रेटिना, और फिर यह दिक् तंत्रिका के द्वारा हमारे मस्तिष्क में जाता है और जिस कारण से हम लोग इस रंग बिरंगे संसार को देख पाते हैं। तो यहाँ पर आप एक नेत्र का चित्र को देख सकते हैं। यह नेत्र गोलक आपको दिख रहा होगा, यह लगभग गोल आकृति का होता है जो कि आगे की ओर थोड़ा सा यहाँ पर बल्ज होता है, आगे की ओर थोड़ा सा उठा होता है। इसका व्यास यदि हम लोग देखें तो लगभग 2.3 सेंटीमीटर का व्यास होता है।
यहाँ नेत्र गोलक में आप विभिन्न यहाँ आकृतियों को देख सकते हैं, संरचनाओं को देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये जो बाहरी लेयर है वह ट्रांसपेरेंट होता है, मतलब पारदर्शी होता है, और एक पारदर्शी झिल्ली ये लगी होती है जिससे होकर जो प्रकाश है वह आर पार हो सकता है, और इसे हम लोग क्या बोलते हैं, कॉर्निया या फिर स्वच्छ मंडल कह सकते हैं। आप देख सकते हैं ये जो बाहरी लेयर है ये सबसे पहला लेयर है जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, कॉर्निया या स्वच्छ मंडल। इसके बाद आप देख सकते हैं जो दूसरा है वह पुतली और परितारिका। ये जो बीच में दिख रहा है वह है परि-, पुतली, और इसके बाद इधर जो देख रहे हैं वह क्या है, परितारिका। इसके बाद दो और नाम आपको याद करना, वह है पक्ष्माभ पेशियां। यहाँ देख सकते हैं नीचे और ऊपर लगी है, और यहाँ पर ये जो लेंस लगा है जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, अभिनेत्र लेंस। इसके बाद जो मैंने शुरू में आपको बताया ये है रेटिना, जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, दृष्टि पटल। हिंदी में इसको दृष्टि पटल बोलेंगे, इंग्लिश में इसको रेटिना बोलेंगे। और यहाँ पर एक और पॉइंट पढ़ना जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, अंध बिंदु। और यहाँ आप देख सकते हैं यह है दृक् तंत्रिका, जिससे होकर जो प्रकाश, प्रकाश जो विद्युत सिग्नल में परिवर्तित हो रहा है यह मस्तिष्क तक उसको ले जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ एक द्रव भरा रहेगा जिसको हम लोग बोलेंगे कचाप द्रव, और आगे में नेत्रोद भरा रहेगा या फिर बोलेंगे नेत्रोद पाया जाएगा। तो चलिए एक एक के कार्य को देख लेते हैं, क्योंकि इससे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ सबसे पहला पार्ट है कॉर्निया या स्वच्छ मंडल। यह एक पारदर्शी परत होता है जो कि आंख के चारों ओर पाया जाता है। यह एक पतला झिल्ली के रूप में होता है। तो इसके बारे में आपको एक पॉइंट जानना है कि जो प्रकाश हमारे आंखों पर पड़ता है उसका बहुत सारा भाग यहाँ पर से अपवर्तित हो जाता है। नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कॉर्निया के बाहरी पृष्ठ पर होता है। मतलब कॉर्निया का ये जो बाहरी पृष्ठ है इससे अधिकांश प्रकाश का भाग क्या हो जाता है, अपवर्तित हो जाता है। तो ये आपको जानना, यहाँ वर्ड अपवर्तन लिखा हुआ है तो आपको ध्यान देना होगा, अपवर्तन और परावर्तन आप खुद भी पढ़े होंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ जो दूसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग है वह है परितारिका और पुतली। तो परितारिका और पुतली मैं इस प्रकार से यदि बना दूं तो आप देखें कि आंख में ये काला काला छोटा छोटा, किसी बच्चे के आंख में आप देख सकते हैं, अपने दोस्त के आंख में देख सकते हैं। तो ये जो छोटा वाला भाग है और इस प्रकार से यहाँ पर इस प्रकार से आंख रहेगा, तो ये वाला जो भाग है इसे हम लोग क्या बोलते हैं, परितारिका, और जो बीच वाला भाग है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पुतली। तो आपको यह समझना चाहिए कि ये जो परितारिका है, यह जो पुतली है उसके साइज को क्या करता है, कम या बेसी कर सकता है। जैसे देख सकते हैं यहाँ पर मान लीजिए कि बहुत ज्यादा प्रकाश है तो ये देखिए पुतली क्या है, बहुत छोटा है।
बहुत ज़्यादा प्रकाश होने पर पुतली क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है, क्योंकि ये जो परितारिका है और ये पुतली दोनों इस बात को रेगुलेट करते हैं कि हमारे आंख में कितना प्रकाश जाना चाहिए। मतलब ये इस बात को निश्चित करते हैं कि आंख में ना ज़्यादा प्रकाश जाए ना ही कम प्रकाश जाए। तो इसको कौन रेगुलेट करता है, तो परितारिका और पुतली, ये दोनों का कॉम्बिनेशन इसको रेगुलेट करता है। मैं पढ़ के भी आपको बता दे रहा हूं, पहले आप समझ लीजिए। तो मान लीजिए कि आप एक अंधेरे, मतलब अंधेरे कमरे से प्रकाश वाले जगह पर जा रहे हैं, मतलब अंधेरे रूम से कहाँ जा रहे हैं, प्रकाश वाले जगह पर जा रहे हैं। तो अचानक आपके आंख में बहुत ज़्यादा प्रकाश पड़ेगा तो ये पुतली क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। लेकिन आप बहुत प्रकाश वाले जगह से अंधेरे कमरे में आ रहे हैं तो आपकी आंख में प्रकाश की ज़्यादा आवश्यकता है या कम आवश्यकता है, तो प्रकाश की ज़्यादा आवश्यकता है। तो ज़्यादा आवश्यकता है तो ये दरवाज़ा बंद रहेगा कि दरवाज़ा खुलेगा? तो इसका उत्तर है कि ये दरवाज़ा खुलेगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रकाश अंदर जा सके। तो आप देखेंगे कि ये जो परितारिका है, जैसे ही आप अंधेरे कमरे में आएंगे ये पुतली को बड़ा कर देगा, मतलब ये दरवाज़ा क्या हो रहा है, खुल रहा है, जिससे होकर प्रकाश अंदर की ओर जाएगा। तो अब आपने समझ लिया कि आंख में कितना प्रकाश प्रवेश करना चाहिए, उसे पुतली और परितारिका क्या करते हैं, मिलकर रेगुलेट करते हैं। जब कम प्रकाश चाहिए तो ये पुतली क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, और जब ज़्यादा प्रकाश चाहिए तो ये पुतली क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। इसके बारे में एक दो पॉइंट्स जो आपको समझ लेना है। आपको यह समझना है कि परितारिका क्या करता है, एक गहरा पेशीय डायफ्राम होता है जो पुतली के साइज को नियंत्रित करता है। तो ये सारे पॉइंट्स जो मैं बता रहा हूँ पॉइंट टू पॉइंट एग्जाम में पूछे भी जा सकते हैं कि परितारिका का क्या कार्य है। तो इसके बारे में हम लिख सकते हैं यह पेशीय डायफ्राम होता है, पेशीय डायफ्राम, यह एक पेशीय डायफ्राम की तरह कार्य करेगा जो कि पुतली के साइज को क्या करेगा, नियंत्रित करेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं हमारा जो नेक्स्ट है वह है पक्ष्माभ पेशी और अभिनेत्र लेंस। तो जो अभिनेत्र लेंस होता है वह रेशेदार जेलीबद्ध पदार्थ का बना होता है और वह क्रिस्टलीय लेंस होता है। ये दो बात आपको जानना है। तो ये जो लेंस होता है अभिनेत्र लेंस, यह शीशे का नहीं बना होता है। मतलब क्या है कि ये जो लेंस है, जैसे कि हम लोग आगे चश्मा में जो लेंस लगाते हैं वह शीशे का बना होता है, तो क्या इस लेंस को आप कभी पतला कभी मोटा कर सकते हैं? तो इसका उत्तर है नहीं। लेकिन ये जो अभिनेत्र लेंस है आप देख सकते हैं, ये मान लीजिए कि अभी ये मोटा है तो इसको हम लोग पतला भी कर सकते हैं इस प्रकार से। तो ये कैसे कर सकते हैं? अपने पक्ष्माभ पेशियों के द्वारा। तो ये जो पक्ष्माभ पेशियां हैं ये नेत्र लेंस को कभी पतला तो कभी मोटा करती हैं। तो आप बोलेंगे ऐसा क्यों करती है? तो इसके लिए आपको पूर्व अध्याय यानी कि प्रकाश का अपवर्तन, परावर्तन तथा अपवर्तन के बारे में जानकारी होना चाहिए। आपको लेंस के बारे में जानकारी होना चाहिए कि ये जो लेंस है यहाँ इस प्रकार आप देख सकते हैं, यदि ये आंख है और ये क्या है, लेंस, तो लेंस जो है वो प्रकाश को इस प्रकार से यहाँ पर क्या करेगा, अपवर्तित करेगा, जिससे कि आपका जो रेटिना है उस पर उस पर इमेज बने या फिर प्रतिबिंब बने। तो लेंस का क्या कार्य है, लेंस इसके सामने आने वाले वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर बनाता है। तो किस प्रकार का ये प्रतिबिंब बनाता है, तो ये वास्तविक तथा उल्टा प्रतिबिंब होता है। वास्तविक तथा उल्टा प्रतिबिंब बनाता है, जो कि कहां पर बनाता है, रेटिना पर बनाता है। तो अब समझ में आपको ये आना चाहिए कि आप मान लीजिए यहां पर खड़े हैं तो आपका आंख स्थिर है, तो आपको बहुत दूर की भी चीज को देखनी है। जैसे मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, इसको सामने ला रहा हूँ, तो यहाँ हम मुझे सामने की वस्तु को भी देखनी है। यदि ये बहुत दूर चला गया तो बहुत दूर की वस्तु को भी देखनी है। और मेरा आंख भी वही स्थित है और रेटिना भी वही स्थित है, मतलब इसके जगह को हम लोग परिवर्तित नहीं कर सकते हैं। और जब भी प्रतिबिंब बनना चाहिए रेटिना पर ही बनना चाहिए, ताकि आप उस इमेज को उस ताकि आप उस वस्तु को क्लियरली देख सके, वस्तु को साफ-साफ देख सके। तो आखिर आप उस वस्तु को कैसे देख पाते हैं जो बहुत दूर है या बहुत पास है? तो उसके लिए क्या होता है, ये जो लेंस है कभी पतला हो जाता है और कभी मोटा हो जाता है। और पतला होगा या कभी मोटा होगा तो इस प्रकार से वो पतला होके या मोटा होके वह एक सामंजस्य उत्पन्न करेगा, जिससे कि हमेशा जो प्रतिबिंब है वह कहाँ बने, रेटिना पर ही बने। इसे हम लोग नेत्र का समंजन क्षमता कहते हैं। तो नेत्र का वह क्षमता जिसके द्वारा वह अपने फोकस दूरी को, वह पतला होता है और मोटा होता है, तो उसके द्वारा वह अपने फोकस दूरी को या तो कम करता है या तो बेसी करता है, यानी कि अधिक करता है। तो वह नेत्र का जो लेंस है वह फोकस दूरी को बढ़ाता है या फिर घटाता है, ताकि उसका जो इमेज बन रहा है, प्रतिबिंब बन रहा है, वह रेटिना पर ही बने। हमेशा कहाँ बने, रेटिना पर ही बने। तो इसे ही बोलते हैं नेत्र का समंजन क्षमता। तो ये कौन करता है, तो ये करता है पक्ष्माभ पेशियां। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पक्ष्माभ पेशियां है, ये क्या करती हैं, ये ये, ये जो लेंस है आप देख सकते हैं यहाँ पर, इसको या तो पतला कर सकती हैं इस प्रकार से, या फिर क्या कर सकती हैं, इसे ये मोटा कर सकती हैं इस प्रकार से। तो यदि ये मोटा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मोटा, इस प्रकार से मोटा होगा तो फोकस दूरी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और यदि ये पतला हो जाएगा इस प्रकार से तो फोकस दूरी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो फोकस दूरी को कभी बढ़ा देगा, फोकस दूरी को कभी घटा देगा, ताकि जो प्रतिबिंब है हमेशा कहाँ बन सके, रेटिना पर ही बने। यदि प्रतिबिंब रेटिना पर नहीं बनेगा तो आंख को कोई भी चीज नहीं दिखेगा। ये आपको समझ होना चाहिए कि यदि मान लीजिए ये प्रतिबिंब यहाँ पर बने तो हमको वह वस्तु नहीं दिखेगा, या फिर ये प्रतिबिंब यहाँ पर बने तो भी हमको वो वस्तु नहीं दिखेगा। वस्तु को स्पष्ट देखने के लिए जब भी इमेज बनना चाहिए, प्रतिबिंब बनना चाहिए, तो वो कहाँ पर बनना चाहिए? रेटिना पर बनना चाहिए। जैसे ही वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है तो रेटिना उसको क्या कर देता है? विद्युत सिग्नल में परिवर्तित कर देता है और उस विद्युत सिग्नल को दृक तंत्रिका के द्वारा कहाँ पहुंचा दिया जाता है? मस्तिष्क तक पहुंचा दिया जाता है, जिसके बाद हम उसको साफ-साफ देख पाते हैं। तो यहाँ पर आपको यही समझना था। तो रेटिना के बारे में आप देख सकते हैं, रेटिना एक कोमल सूक्ष्म झिल्ली होती है जिसमें वृहद संख्या में प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं होती हैं। तो आप देख सकते हैं जो रेटिना है इसमें प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं होती हैं, जो कि जो इमेज बन रहा है उसको डिटेक्ट कर लेती है, उसको पता कर लेती है और उसको फिर किस सिग्नल में परिवर्तित कर देती है? विद्युत सिग्नल में परिवर्तित कर देती है, जो कि फिर दृक तंत्रिका द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचता है और उस वस्तु को हम साफ-साफ देख पाते हैं। समंजन जब क्षमता, जैसे मैंने बताया, अभिनेत्र लेंस का वह क्षमता जिसके कारण वह अपने फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, नेत्र का समंजन क्षमता कहलाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है, जो कि एग्जाम में आपको पूछा जाता है कि समंजन क्षमता किसे कहते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, थोड़ा सा मैं बता दूं तो यहाँ पर आपका बुक, आपने बुक रखा तो भी आप देखेंगे कि आपको साफ-साफ दिख रहा है, और आप पास लाते जाएंगे तो भी आपको साफ-साफ ये दिखेगा। लेकिन आप एकदम पास लाएंगे, एकदम यहाँ पर लाके और आपको पढ़ना ही है, तो आप देखेंगे कि आपके आंखों में थोड़ा सा कसाव महसूस होता है, मतलब आपको थोड़ा दर्द दर्द महसूस होगा। आपको एकदम पास में ले आना है और उसको ज़बरदस्ती आपको पढ़ना है, तो आप देखिए कि आपकी आंखों में दर्द होना शुरू हो जाएगा। तो वो दर्द किस चीज़ का हो रहा है? यह जो पेशी है, यानी कि जो पक्ष्माभ पेशी है, उसमें अब और ज़्यादा और ज़्यादा खिंचाव होना संभव नहीं है। यह उसी बात को बताता है कि बहुत आप पास में लाके उसको पढ़ने का ज़बरदस्ती कोशिश कर रहे हैं, इसके मतलब यहाँ पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ रहा है और आपको वहाँ पर दर्द हो रहा है। तो आप इस चीज़ को करके देख भी सकते हैं।